इस भाग में हम सबसे ज़्यादा वेवसाईक महत वाला मश्रूम यानि बटन मश्रूम की खेती के बारे में बताने जा रहे हैं वर्तमान में वटन मश्रूम मुखितय हिमाचल परदेश, उत्तराखंड, उत्तरपरदेश, पंजाब, हरियाना, दिल्ली, महरास्ट्र, आंदरपरदेश, तमिलाडू, करनाटक और बिहार में उगाई जा रही हैं बिहार में वटन मश्रूम की खेती अक्तूवर से फरवरी माह तक सफलता पुर्वक की जा सकती है इस मश्रूम के उत्पादन के लिए कवक जाल फैलाव के दौरान 23 से 25 डिग्री सेल्सियस तथा फलन के समय 14 से 18 डिग्री सेल्सियस तापमान की आवशक्ता होती है इस मश्रूम को उगाने के लिए मूल रूप से तीन चीजों की आवशक्ता पड़ती है कमपोस्ट, स्पान और केसिंग मिश्रन जिस पदार्थ पर मश्रूम उगाया जाता है उसे कमपोस्ट या खाद कहते हैं कमपोस्ट दो विधियों से तयार किया जा सकता है एक पाइप विधि और एक सामान्य विधि पाइफ विधि से कमपोस्ट तयार करने में लगभग दो सप्ता का समय लगता है वहीं सामान्य विधि से खाद तयार करने में चार सप्ता यानि 28 से 30 दिन का समय लगता है परंतु विशेश यंत्रों की अवशक्ता नहीं पड़ती। पाइप विधी से खाद तयार करने में कम समय लगता है लेकिन अधीक पूंजी और थोड़ी ज्यादा संसाद्मों की अवशक्ता पड़ती है। दोनों ही विधियों से कमपोश्ट तयार करने के लिए इन सामाग्रियों का होना जरूरी है। और खाद को ज्यादा प्रभावशाली बनाने के लिए मूर्गी का बीट भी मिला सकते हैं। कि Εचस पत्र पाल इन से हैं अOLगी का हम झाल पर बीटियों का विए भी मिला बनानेे के लिए के मिला है।